वेल तो हे गाईज वेलकम टू माई चैनल माने मिस फंकस तो वेल आपका स्वागत नौर मेरे रस्लिंग में तो इस वीडियो के अंदर बात करेंगे उससे पहले जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया मेरे सेकेंड वाले वाले जाके सब्सक्राइब कर लो क्योंकि उ यहाँ पर इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं और यह है ड्राफ्ट के डेट को लेकर जो कि ओफिशली डर्लोड की तरफ से कंपर्म होते विए दिखाई दी चुका है और क्या रोमन रेंस वरसेज सेथ रोलेंस हमें सावधी रिबे के पेपर वीव में देखना और जिसने चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो बैसाप्स्क्राइब कर लो लेटेस्ट अपडेट और इसी इंट्रस्टिंग वीडियो के लिए ओके चलते हैं टॉपिक की शुरुआती करते हैं जो कि ब्रेवाइट को लेकर तो ब्रेवाइट को लेकर क्या लब एक्सपेक्टेड है कि में भी हमें जो ब्रेव आइट हैं वो रेटन करते वे दिखाए दे जाए बैक्लाश के बाद वैल ऐसी हाँ पर हमें रिपोर्ट देखने को मिलती रहेंगी लेकिन यह है कि भाई ब्रेव आइट के साथ में अभी प्रॉब्लम चल रही है तो आने वाले समय में रेटन में थोड़ी बहुत देरी हो सकती है लेकिन ब्रेव आइट हमें चल्दी ही डेव लोडी के अंदर देखने को मिलेंगे भाई पता नहीं कैसे हैं पर इतने बड़े प्रॉब्लम सा जाते हैं ब्रेव आइट के साथ में हर बार ऐसे बड़े-बड़े मौके पे वैसे अगले अपडेट की तरफ चलते तो यह अपडेट हमें देखने को मिल रहा है ड्राफ 2023 को लेकर तो ड्राफ 2023 का ओफिशल डेट कंफर्म होते वे दिखाई दे चुका है तो जो फर्स डेट हमें आपर देखने को मिल रहा है वो है 28 अप्रेल का यह 28 अप्रेल का डेट जो की कंफर्म होगा है जो कि हमें देखने को मिलेगा तो यानि की 28 अप्रेल जो हमें फर्स डेखने को मिलेगा वहाँ पर हमें पहला ड्राफ देखने को मिलेगा एंड इसके बाद 1 माई को आमें यहाँ पर दूसरा ड्राफ देखने को मिलेगा तो यह कुछ यहाँ पर ड्राफ 2023 को लेकर अपडेट देखने को मिली है तो इसको लेकर आपके क्या थॉट्स है भाई कॉमेंट सेक्शन में जरू बता देना और ड्राफ तो भाई काफी जादा नस्दीक आचुका है अगले अपडेट की बात कर ले तो यह अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और यह है जो कि WWE के काफी बड़े मैच को लेकर जो कि हमें स्मैक डाउन में देखने को मिलेगा आने वाले दो हफतों में तो यह मैच होने वाला है Undisputed Tag Team Championship के लिए जहाँ पर हमें Sammy Jen and Kevin Owens अपना मैच रसल करते वे दिखाए देंगे अपनी टाइटल को डिफेंड करते वे दिखाए देंगे दी उसोस के अगेंस्ट में यस दी उसोस वर्सेस Sammy and Kevin यह वाला एक बड़ा मैच जो कि हमें स्मैक डाउन के अंदर देखने को मिलेगा आने वाला जो स्मैक डाउन है उसके बाद वाले स्मैक डाउन के अंदर हमें यह मैच देखने को मिलेगा तो भाई ओवरॉल देखना इंट्रस्टिंग रहागा कि ह यह मैं क्या कोछ यहां पर changes देखने को मिलेगा क्या कोई changes होगा भी या फिर नहीं होगा तो भाई लट से मतलब title change को लेकर expected मतलब में भी यहां पर डवली चाहेगी तो title change करते वे दिखाए दे सकती है लच्छी वैसे अगर इसको लेकर कोई betting odds आती है तो मैं जरूर आप आपडेट वीडियो के अंदर बता दूँगा वैसे अगले अपडेट की तरफ चलते तो यह अपडेट हमें देखने को मिल रहा है दबी स्टेंट कॉनेट ब्रॉक लेकर तो ब्रॉक लेकर को लेकर अपडेट हमें यह देखने को मिलिया कि backlash 2023 जो headline करने वाले हैं वह ब्रॉ ब्रॉक लेस्टनर है वो headline करते वे दिखाए देंगे यानि कि रोमल रेंस या फिर अधर सुपरस्टार हमें यहाँ पर headline नहीं करते वे दिखाए देंगे backlash को backlash के जो main headline होंगे वह हंगे the beast incarnate ब्रॉक लेस्ट तो यह कुछ यहाँ पर काफी बड़ी अपडेट देखने को व बुठादेना अगले अपडेट की बात कर ले तो यह अपडेट हमें देखने को मिल रहा है roman reigns वर्सस सेथ फ्रेकिंग रॉलिंज को लेकर तो क्या roman reigns वर्सस सेथ फ्रेकिंग रॉलिंज हमें night of champions में देखने को मिलेगा इसको लेकर क्या कुछ अपडेट है तो जैसा कि आ पर compete होगा और वहाँ पर अगर कोई बड़ा match होना है तो वो सेथ फ्रकिंग रॉलेंस के साथ में काफी बड़ा match बनते वे दिखाई दे सकता है and wli यहाँ पर maybe 1000 days compete करने के साथ साथ यहाँ पर हो सकता है कि रोम अरेंस के title को हटवा भी दे उनके साथ में मतलब ऐसा possibilities कम है बहुत ही जादा भाई उस दिन पर काफी बड़ा moment होगा लेकिन ऐसे डवली टाइटल तो हटवाना तो नहीं चाहिए लेकिन maybe एक काफी बड़ा sense बना सकता है क्योंकि Knight of Champions भाई Seth Rollins जानते रहोगे क्या कुछ उन्होंने कर रखा है पहले भी Knight of Champions में I think उन्होंने Double Championship भी जीत रखी है तो ऐसे में कह नहीं सकते है Seth Rollins कुछ भी गड़ सकते है तो भाई हो सकता है अगर WL चाहे तो ऐसा प्लान करते वे दिखाए दे सकती है अगर Seth Rollins को जितवाना है एक्चुल में नहीं तो फिन हमें वही नॉर्मली रोमल ने इस यहाँ पर हराते वे दिखाए देंगे तो भाई यह तो एक्सपेक्टेड एक रूमर है कि हमें ऐसा कुछ देखने को मिल सकता है वेल अगर ऐसा होता है तो भाई Night of Champions अपने आप में यह काफी बड़ा बन जाएगा तो आप लुक का क्या कहना है वेल इन सारे अफडेट्स के ओपर क्या थिंक्स है क्या ओपीनेंस है और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या तो भाई सब्सक्राइब कर लो लेटेस्ट अपडेट्स और असी इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई एवरिवन गाईस